हेलो गाइस, फॉर चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज की इस वीडियो में बताना बताया हूँ कि आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं स्कॉलरशिप का। तो सबसे पहले आपको जो है न्यू यूजर रजिस्टर पे क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको नीचे की ओर जो है स्क्रॉल डाउन करना है। तो प्री मैट्रिक के लिए नंबर एक में है एजुकेशनल Document होना चाहिए, नंबर दो में है स्टूडेंट बैंक अकाउंट नंबर होना चाहिए और IFSC code होना चाहिए, उसका बैंक ब्रांच नाम होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद तीसरा में Aadhaar number of the student, उसका आधार नंबर होना चाहिए। उसका पांचवा नंबर है स्टूडेंट सर्टिफिकेट ऑफ इंस्टीट्यूट, यानी कोई भी इंस्टीट्यूट का सर्टिफिकेट होना चाहिए। उसके बाद पांचवा में आधार इनरोलमेंट या Bank Passbook, ये सारी चीज़ें होना चाहिए। तो यहाँ पे जो है पोस्ट मैट्रिक में डेट ऑफ बर्थ और स्टेट ऑफ डोमिकल यानी राज्य आपको सेलेक्ट करना है। स्कॉलरशिप कैटेगरी, कौन सा कैटेगरी में, नेम ऑफ स्टूडेंट, उसके बाद मोबाइल नंबर, उसके बाद आपके पास एक वैलिड ईमेल आईडी होना चाहिए, उसके बाद एक बैंक अकाउंट डिटेल्स होना चाहिए, उसके बाद आइडेंटिफिकेशन डिटेल्स आपको भरना है। तो गाइज़ यहाँ से जो है हम नीचे की ओर आएंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको ये टिक मारना होगा। यहाँ पर आपको यहाँ पे तीनों में टिक मारना है, I agree करके। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको इस प्रकार का पेज ओपन होगा। तो आपको यहाँ पे fresh registration for academy 2019 and 2020 ये लिखा हुआ आएगा। तो सबसे पहले जो है स्टेट ऑफ डोमिसिल, ये जो है आपको चूज़ करना है। तो चलिए मैं चूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको बिहार सेलेक्ट करना है अगर आप बिहार से हो। उसके बाद यहाँ पे आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है, पोस्ट मैट्रिक क्लास MCM। उसके बाद नेम ऑफ स्टूडेंट, यानी कि आप जिसका जो है ऑनलाइन करना चाहते हैं उसका आप नाम डालें, पूरा नाम डालें, Mohammad Shadab Alam, S H A D A L A M. उसके बाद जो है स्कीम टाइप करें, कौन सा आप स्कीम स्कॉलरशिप का लेना चाहते हैं, Scholarship Scheme ये आप चॉइस कर ले। उसके बाद DOB select करें, जो आपका आधार कार्ड में है और स्कूल का सर्टिफिकेट में है वही आप DOB डालें, किसी तरह का कोई अंतर DOB ना डालें, नहीं तो आपका पेमेंट नहीं आएगा। उसके बाद आप जेंडर सेलेक्ट कर ले, जो भी आप जेंडर हैं। उसके बाद आप मोबाइल नंबर डाल दे, ऐसा मोबाइल नंबर डालें जो वैलिड है और उस पर एक OTP भी आएगा, लेकिन फ़िलहाल तो अभी नहीं आएगा, लेकिन उसको जो है OTP बाद में आएगा जब वो लॉगिन करेगा। उसके बाद यहाँ पे एक वैलिड ईमेल आईडी डालें, जो भी आपका ईमेल आईडी होगा वो आप यहाँ पे डाल दें। तो चलिए मैं डाल देता हूँ, SA तीन सौ बावन अड़सठ five three eight at Gmail dot com. तो यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालने के बाद आपको यहाँ पे bank I F S C code डालना है। तो चलिए हम अपना बैंक का I I F S C code डाल देते हैं, C O R P triple zero one. यहाँ जो है हम bank I F S C code डाल दिए। उसके बाद confirm bank I F S C code डाले तो C O R P triple zero one. देखिए दोस्तों मैं जब बैंक का I F S C code डाल दिया, उसके बाद बैंक ए सी नंबर डाले, यानी बैंक का अकाउंट नंबर डाले। तो चलिए मैं डाल लेता हूँ। उसके बाद कंफर्म बैंक अकाउंट नंबर डाल देते हैं सोलह तिरपन। तो गैस मैंने जो है अपना बैंक अकाउंट नंबर डाल दिया। उसके बाद बैंक नेम यहाँ पे आ गया ऑटोमेटिक। उसके बाद जो है आइडेंटिफिकेशन डिटेल में आधार नंबर यहाँ पे सेलेक्ट कर ले। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर अपना डाले पचास, ये मेरा जो है आधार नंबर हो गया। उसके बाद मैं कैप्चा कोड डाल लेता हूँ X five R C Z six. तो कैप्चा कोड मैंने डाल लिया। उसके बाद जो है I agree पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रजिस्टर पे क्लिक करोगे तो ये आपका जो है Student एप्लीकेशन आईडी यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद आपका जो है पासवर्ड आपका डीओबी रहेगा, लेकिन वो जो है आपको चेंजेस करना होगा, आप अपने चॉइस के हिसाब से रख सकते हो बाद में। लेकिन फ़िलहाल जो है आपके मोबाइल नंबर पे ये एप्लीकेशन आईडी सेंड कर दिया है। फ्यूचर में आप कभी भी लॉगिन करेंगे तो आपको इस एप्लीकेशन आईडी की ज़रूरत होगी। उसके बाद आपको डीओबी पासवर्ड डालना होगा, लेकिन जब फर्स्ट बार लॉगिन करोगे तो आप डीओबी पासवर्ड डालोगे। उसके बाद आपको जो है वहाँ पे यानी कि पासवर्ड चॉइस करना होगा, जो भी आप अपने हिसाब से रखोगे वो पासवर्ड वहाँ पे आप चॉइस करके रख सकते हो। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।